Sorry for flex का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sorry for flex जो है वो एक इनफॉर्मल एक्सप्रेशन है, यानी कि फॉर्मल लैंग्वेज में इसका कम ही इस्तेमाल किया जाता है, इनफॉर्मली हम ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। और ऐसा कोई व्यक्ति तब कहता है जब उसे लगता है कि उसने अपनी किसी उपलब्धि को या किसी अचीवमेंट के बारे में ज़्यादा ही बोल दिया है या उसका ये मतलब नहीं था। यानी कि मान लीजिए कि मैंने कोई अचीवमेंट की लाइफ में, या लाइफ में मान लीजिए कोई चीज़ें मैंने अचीव कर ली और उसके बारे में फिर मैंने अपने किसी दोस्त को बताया कि यार मैंने ऐसा कर लिया, मैंने वैसा कर लिया, मेरे पास आज ये है, मेरे पास वो है, और सामने वाले को लगता है कि मैंने जो है ज़्यादा ही कुछ जो है शेखी भगार दी है या ज़्यादा ही कुछ बढ़ा चढ़ाकर बातें बता दी हैं, तो उस समय मैं कहूँगा कि सॉरी फॉर द flex, यानी कि मेरा चीज़ों को बढ़ा चढ़ाकर बताने का मकसद नहीं था या ऐसे ही कुछ मतलब मेरी अपनी तारीफ़ करने का मकसद नहीं था, बस मैंने या तो जानकारी के लिए या वैसे ही आपको बता दिया था। तो इस तरीके से जब कोई अपनी किसी चीज़ को ज़्यादा ही बढ़ा चढ़ाकर बता देता है या अपनी किसी अचीवमेंट के बारे में बातें करता है तो उस समय वो Sorry for flex कहता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।